एक मुरली और मधुबन सबको बुला रहे हैं, उस प्यार के सागर से मिलन करा रहे हैं, मिलन करा रहे हैं।
ओम शांति। आज प्यारे बाप दादा के साकार मधुर महावाक्य हैं 15 June 2024। आज की मुरली के सार में बाबा ने पवित्रता की धारणा बताते हुए कहा कि अब बाबा के बच्चों के प्रति एक आश है कि बच्चे बाप समान प्योर एवर गोरा पावन बन जाए और प्योर बनेंगे माम एकम याद करने से। तुम्हें पावन गोरा बनने के लिए पवित्रता का कंगन बांधना है, इसलिए गोरा बनाने वाले शिव बाबा को सभी याद करते हैं। बाबा ऐसे पवित्र बच्चों को देखकर हर्षित होते हैं। बाबा कहे तुम्हें सदा स्मृति रहे, हम ऐसा लक्ष्मी नारायण बन रहे हैं। यह एम ऑब्जेक्ट बच्चों को बहुत खबरदारी से याद रखनी है। फिर साथ में कहा कि कई बच्चे महावाक्य सुनकर बाहर जाते हैं तो भूल जाते हैं, इसलिए बाबा अच्छी रीति पक्का कराते हैं कि अपने को आत्मा देखना है। जितने इन देवताओं में गुण हैं वह हमने कहाँ तक धारण किए हैं, हम श्रीमत पर कितना चलते हैं। फिर कहा स्वयं भगवान देवता बनाते हैं, इसलिए गायन है मनुष्य से देवता किए करत न लागे वार। फिर कहा कि यह भी अच्छी रीति बुद्धि में याद रखो कि हम शिव बाबा की मत पर बाबा को याद करते करते यह देवता बन जाएंगे, याद से ही पाप भस्म होंगे और कोई उपाय नहीं है। फिर समय का महत्व दिलाया कि अभी तुम बच्चों का यह टाइम मोस्ट वैल्यूएबल है, पुरुषार्थ करना चाहिए पूरा कि हमको ऐसा देवता बनना है। बाबा कहते हैं सिर्फ मुझे याद करो और देवी गुण धारण करो, किसी को भी दुख नहीं देना है। बाबा कहते हैं बच्चों को अब ऐसी गफलत नहीं करनी है, बुद्धि का योग एक बाबा से लगाना है। फिर बाबा ने स्मृति दिलाई कि तुम बच्चों ने ही प्रतिज्ञा की थी कि बाबा जब आप आएंगे तो हम आप पर वारी जाएंगे, बाबा आप आएंगे तो हम आपके ही श्रीमत पर चलेंगे, पावन देवता बन जाएंगे। फिर अटेंशन दिलाते कहा कि माया घड़ी घड़ी नाम रूप में फंसा देती है, इसलिए बाबा कहते हैं नाम रूप में नहीं फंसो, मेरे में फंसो ना। बाबा कहे जैसे तुम निराकार हो वैसे मैं भी निराकार हूँ, तुमको मैं आप समान टीचर सर्जन बनाता हूँ। फिर कहा तुम्हारे में भी कोई है जिनको याद रहता है कि हम अपना राज्य स्थापन कर रहे हैं, हम रूहानी वॉरियर्स, रूहानी सेना योग बल वाले हैं। तुम्हें स्मृति है जितना बाप को याद करेंगे उतना विजय बनेंगे। फिर साथ में कहा कि जब अंत में विनाश की रिहर्सल होंगी तो तुम देखेंगे ऐसा विनाश होगा। बाबा कहे अंत में तुम इन आंखों से बहुत कुछ देखेंगे, बहुतों को वैकुंठ का साक्षात्कार होगा। फिर जो साक्षात्कार किया है फिर इन आंखों से देखेंगे। इसलिए बाबा समझाते हैं बच्चे स्थापना तो जरूर होनी है, जितना जो पुरुषार्थ करेंगे उतना ऊंच पद पाएंगे।
आखिरी में तुम्हारी अवस्था ऐसी होगी जो तुम कहेंगे और तीर लगेगा जरूर। सुनते हैं प्यारे बाप दादा के इन अनमोल मधुर महावाक्यों को विस्तार से। आज बाबा कहे, मीठे बच्चे, मायाजीत बनने के लिए गफलत करना छोड़ो। दुख देना और दुख लेना यह बहुत बड़ी गफलत है जो तुम बच्चों को नहीं करनी चाहिए। आज मुरली से प्रश्न है, बाप की हम सब बच्चों के प्रति कौन सी एक आश है? उत्तर में बाबा ने कहा, बाप की आश है कि मेरे सभी बच्चे मेरे समान एवर प्योर बन जाए। बाप एवर गोरा पावन है, वह आए हैं बच्चों को काले से गोरा पावन बनाने। माया काला पतित बनाती है, बाप गोरा पावन बनाते हैं। लक्ष्मी नारायण गोरे हैं, तब काले पतित मनुष्य जाकर उनकी महिमा गाते हैं, अपने को नीच समझते हैं। बाप की श्रीमत अब मिलती है, मीठे बच्चे अब गोरा सतो प्रधान बनने का पुरुषार्थ करो। सारी मुरली से धारणा के लिए सार है। पहला, यह टाइम मोस्ट वैल्यूएबल है, इसमें ही पुरुषार्थ कर बाप पर पूरा वारी जाना है। देवी गुण धारण करने हैं, कोई प्रकार की गफलत नहीं करनी है, एक बाप की मत पर चलना है। दूसरा, एम ऑब्जेक्ट को सामने रख बहुत खबरदारी से चलना है। आत्मा को सतो प्रधान पवित्र बनाने की मेहनत करनी है। अंदर में जो भी दाग हैं उन्हें जांच कर निकालना है। आज बाबा ने वरदान दिया, ब्राह्मण जीवन में हर सेकंड सुखमय स्थिति का अनुभव करने वाले संपूर्ण पवित्र आत्मा भव। ब्राह्मण जीवन में हर सेकंड सुखमय स्थिति का अनुभव करने वाले संपूर्ण पवित्र आत्मा भव। स्पष्टीकरण है, पवित्रता को ही सुख शांति की जननी कहा जाता है। किसी भी प्रकार की अपवित्रता दुख अशांति का अनुभव कराती है। ब्राह्मण जीवन अर्थात हर सेकंड सुखमय स्थिति में रहने वाले, चाहे दुख का नजारा भी हो, लेकिन जहाँ पवित्रता की शक्ति है वहाँ दुख का अनुभव नहीं हो सकता। पवित्र आत्माएं मास्टर सुख करता बन दुख को रूहानी सुख के वायुमंडल में परिवर्तन कर देती हैं। आज बाबा ने संपूर्ण पवित्र आत्मा की स्थिति बताई कि पवित्रता है सुख शांति की जननी। जहाँ पवित्रता है वहाँ सुख शांति है ही है, और जो पवित्र आत्मा है वह मास्टर सुख करता बन जाती है, वह दुख को भी रूहानी सुख के वायुमंडल में परिवर्तन कर देती है। ये है पवित्रता की शक्ति। Aaj Ka Slogan है, साधनों का प्रयोग करते साधना को बढ़ाना ही बेहद की वैराग वृत्ति है। साधनों का प्रयोग करते साधना को बढ़ाना ही बेहद की वैराग वृत्ति है। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते।
आज 15 जून का Avyakt Ishara है। अव्यक्त इशारे का लक्ष्य है कर्म योगी बनो। आज बाबा कहे कर्म योगी का हर कर्म चरित्र के समान गायन योग्य होता है। हर कर्म की महिमा कीर्तन करने के योग्य होती है। जैसे भगत लोग कीर्तन में वर्णन करते हैं कि इनका देखना अलौकिक, चलना अलौकिक, हर कार्य इंद्रियों की महिमा अपरम अपार करते रहते हैं। ऐसे हर कर्म महान अर्थात महिमा योग्य हो। हर कर्म त्रिकालदर्शी बन करने से कभी भी कोई कर्म विकर्म नहीं हो सकता, सदा सुकर्म होता है। आज बाबा ने विशेष गायन और कीर्तन योग्य बनने के लिए कहा कि आपके हर कर्म गायन योग्य, पूजन योग्य और महिमा योग्य तब बनेंगे जब आप हर कर्म त्रिकालदर्शी स्थिति में स्थित होकर करेंगे और साथ में तीन स्वमानों की स्मृति में रहेंगे तो हर कर्म श्रेष्ठ हो जाएगा, गायन कीर्तन योग्य बन जाएगा। पहला, हम बाप दादा की छत्र छाया के नीचे हैं। बाप दादा का वरदानी हाथ हमारे सिर पर है। याद की यह छतरी सबसे बड़ी सेफ्टी का साधन है। दूसरा स्वमान है, मैं आत्मा उस सर्वशक्तिमान बाप के साथ कंबाइंड हूँ, तो उनकी मदद का सदा अनुभव होता रहेगा। और तीसरा स्वमान है, करावनहार करा रहा है, मैं आत्मा निमित्त करनहार बन कर्म कर रही हूँ। यह स्मृति निमित्त और निर्माण चित्त बना देंगी, सदा हल्कापन का अनुभव करेंगे। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।